अस्सलामुअलैकुम। तो ये है बढ़िया सा मज़ेदार से चाप। तो चलिए आज हम बनाते हैं chaap ka salan. बहुत ही झटपट घर पर आसानी से एकदम स्वादिष्ट बनता है, ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, तो ये है चाप, आधा किलो चाप है, आप देख सकते हैं। अच्छा, चाप छोटी-छोटी है जैसे आप देख सकते हैं, बड़ी भी हो सकती है, अगर आपका बकरा बड़ा होगा तो चाप भी बड़ी होगी। चलिए अब कुकर के अंदर हम बनाते हैं झटपट। तो तेल डाल दीजिए थोड़ा सा। इस बार तो मैं एकदम तरी वाला बनाना चाहती हूँ तो मैं तेल थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। उसके साथ साथ तेल के साथ साथ चार टेबल स्पून असली घी के डाल दीजिए। और अब हम गरम मसाले डाल देते हैं। ये है तीन चार लौंग, एक बादियान, आधा छोटे चाय का चम्मच ज़ीरा, तीन हरी इलायची, एक डांडी दालचीनी की, एक तेज पत्ता और चार पांच काली मिर्च। ये सारों को डाल दीजिए कुकर के अंदर और इन्हें तेल के अंदर तड़तड़ा जाने दीजिए। अच्छे तड़तड़ा जाए तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके रखा है, ये मैं डाल देती हूँ। और चूल्हा फास्ट आंच पर ही रहने दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक इसे प्याज को फ्राई कर लीजिए। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए, इस कदर ज़्यादा डार्क मत कीजिएगा प्याज को, नहीं तो कड़वापन आ जाएगा हमारे सालन के अंदर। ऐसी लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो चाप है धोई हुई इसे डाल दीजिए। नितारी हुई चाप को डालने के बाद एक बार चला लीजिए। उसी समय ना मैं यहाँ पर डाल देती हूँ डेढ़ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए या स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए तकरीबन दो तीन मिनट तक भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक ये जो मटन है ना इसका कलर नहीं चेंज हो जाता, तब तक फास्ट आंच पर ही रखिएगा। कलर चेंज हो जाए तो यहाँ पर मैंने टमाटर एक मीडियम साइज का था, इसे पीस लिया है, बस वही डाल दीजिए इसके अंदर। और चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और हम पाउडर मसाले डाल देते हैं थोड़े। तो इसमें मैं तीन छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं या कम भी डाल सकते हैं। और दो छोटे चाय के चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये लेस स्पाइसी है, मैं दो डाल रही हूँ, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। एक छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और इसे एक बार सबसे पहले तो मिक्स कर लीजिए। तीन चार टेबलस्पून जितना मिक्सर जार के अंदर पानी डालिए और इसके अंदर चलाकर ग्रेवी के अंदर जो सालन है उसमें डाल दीजिए। आधा छोटा चाय का चम्मच मैं नमक और फिर से डाल रही हूँ और इसे मिक्स कीजिए और तकरीबन दो तीन मिनट तक भून लीजिए। ये देखिए भून गया ना, हल्का हल्का तेल छूटने लगा है। चूल्हा फास्ट आंच पर कर दीजिए और अब डाल दीजिए सौ ग्राम दही और इसे भी डालकर बार बार चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लीजिए। तो पहले मैंने मसाले में तीन मिनट भूना, टमाटर के साथ मसालों को, और अब मैं दही के साथ दही को मैं भून रही हूँ दो मिनट। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। बस ये तेल छूटने लगा ना, आप देख सकते हैं। अब जब तेल छूटने लगे, अब यहाँ ये है कि आपने कितना पानी डालना है, तो मैंने यहाँ पर दो कप जितना पानी डाला है। आप चाहें तो एक कप डालें, आप चाहें तो डेढ़ कप डालें, और इसे डाल दीजिए। कुकर का ढक्कन ढक दीजिए और इसको फास्ट आंच पर एक सीटी खिला लीजिए। जब फास्ट आंच पर एक सीटी हो जाए तो मैं क्या कर रही हूँ, स्लो करने के बाद तकरीबन 10-11 मिनट तक पकने देती हूँ। अब मेरी जो चाप है वो छोटी है, अगर आपकी बड़ी चाप हो तो 12-13 मिनट तक आप स्लो आंच पर पकने दीजिएगा। जब 12-13 मिनट हो जाए तो आप चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। अच्छा कंप्लीटली प्रेशर निकल जाए तो उसके बाद चेक कर लीजिए, और बाकी की जो थोड़ी बहुत गलनी है ना तो वो आप स्लो आंच करके ढक कर, नॉर्मल ढक्कन ढका हुआ ढक कर उसे स्लो आंच पर गला सकते हैं। नहीं तो क्या हो जाएगा कि एकदम हड्डियों से छोड़ देगी तो मज़ा नहीं आएगा, तो चाप का मज़ा कहाँ से आया फिर। आज ना मेरे कुकर भाई साहब ने सीटी ही नहीं बजाई। <laughs> तो इसके लिए मैंने क्या किया, बीच में आधा पौना कप फिर से मैंने पानी डालकर उसे स्लो आंच करके ढककर दम पर ही रहने दिया बिना सीटी वीटी लगाए, तो उस हिसाब से वो बहुत अच्छी से गल गई थी। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। दो तीन हरी मिर्चियाँ डाल दीजिए और खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर डाल दीजिए और इसे गर्मा गर्म प्याले में निकालें और सर्व करें। आप चाहें तो रोटी पराठा फुल्का बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप चेक कर लीजिएगा। आपने देखा था हल्का सा पतला था मेरा शोरबा, क्योंकि थोड़ी देर के बाद वो ठंडा होने पर गाढ़ा हो जाता है। अब मुझे तो ग्रेवी परफेक्ट लग रही क्योंकि आपको मैंने कहा मैंने बीच में आधे से पौना कप फिर से पानी डाला था। अब यहाँ आपका ये है कि जब आप कुकर खोलेंगे तो शायद आपको पानी कम भी लग सकता है। अगर पानी कम लग रहा है, ग्रेवी नहीं ज़्यादा लग रही है, तो आप चाहें तो आधा पौना कप गर्म पानी डालकर उसे एक बार उबाल खिला लीजिए ग्रेवी के साथ, और फिर स्लो आंच कर कर गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए, थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालकर स्लो आंच पर ढककर तीन चार मिनट तक दम पर पकने दीजिएगा। तो इसमें आपकी शोरबा भी बराबर हो जाएगा। अच्छा, आपको लगे कि शोरबा बहुत ज़्यादा हो गया है आपसे और आपको शोरबा कम करना है तो कुछ नहीं, मीडियम आंच करके शोरबा सुखा लीजिए आपके ये सालन का। ये जो पर्टिकुलरली chaap ka salan है, चाप जब आप पकाते हो ना तो ऐसी नहीं गलनी चाहिए कि एकदम हड्डियां <laughs> छोड़ दें, ऐसी नहीं गलाना। बारह मिनट ही कुकर पे रखना, फिर बाद में ढक कर पतीली में आप आपके शोरबा एडजस्ट करके उसे स्लो आंच पर दम पर पकने देना। थोड़ी देर ही पकाओगे तो वो तो गल जाएगी इंशाल्लाह।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।